हेलो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको फिर से एक और नए डिजाइन का लड्डू गोपाल जी के लिए पोंचू बनाना बताऊंगी, जिसके लिए मैंने दो कलर ले लिए हैं। मैंने टेन नंबर सिलाई ली हुई है और ये हम चार से पाँच नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए आपको पोंचू बताएंगे, जो बनाने में बिल्कुल ईजी है, जिसमें हम साथ में हुड भी बनाएंगे और पजामा भी बताएंगे। तो आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर LIKE करें, SHARE करें और COMMENT करके भी ज़रूर बताएं ये गोपाल जी का पोंचू आपका कैसा लगा। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो चार से पाँच नंबर के लिए हम यहाँ पे अपना बाईस फंदा ले लेते हैं। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से हम बाईस फंदा ले लेंगे। आप इसे चार को भी पहना सकते हैं और पाँच को भी और तीन को भी आप पहना सकते हैं इसको। तो यहाँ पे हम बाईस फंदा ले लेंगे। चार नंबर के लिए बता रहे हैं आपको। इस तरह से सिंपल तरीके से हमने फंदे डाल लेने हैं। तो आइए यहाँ पे बाईस फंदा टोटल डाल के कंप्लीट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बाईस फंदा ले लिया है। बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताएंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो देखिए यहाँ पे मैं इसको उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करूँगी और यहाँ पे मैं दो सिलाइयाँ अपना इसी तरह से बनाऊंगी। सभी साइज में मैंने अपने चैनल में ड्रेसेस डाली हुई हैं, आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। जो भी आपको जिस साइज की भी ड्रेस चाहिए। तो देखिए यहाँ पे एक सिलाई हम बना लिए हैं। इसके बाद हम उल्टी सिलाई को भी यहाँ पे बना लेंगे, यानी कि हम यहाँ पे तीन सिलाइयाँ अपना बना के कंप्लीट करते हैं और चौथी सिलाई पे आपको उल्टी तरफ से इसमें कलर चेंज करते हुए दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दो सिलाइयाँ उल्टा उल्टा बना ली हैं, यानी कि हमारी ये दोनों तरफ की तीन सिलाइयाँ हो चुकी हैं और चौथी पे हम अपना इसमें कलर ऐड करते हुए आपको दिखाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये तीन प्लाई वाली वूल ली है, बेबी वूल है, ये बहुत ही सॉफ्ट होती है, मार्केट में आपको कहीं भी ये मिल जाएगी। तो ये देखिए इस तरह से कलर आप अपनी पसंद का कोई भी इसमें ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है, जैसा भी आप अपने लड्डू गोपाल जी के लिए बनाना चाहें तो आप अपनी पसंद का कलर ले सकते हैं यहाँ पे। तो आपको ये हम जो पोंचू बता रहे हैं, बिल्कुल ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से आपको बताएंगे। ये देखिए, तो यहाँ पे हमारी चार सिलाइयाँ अब ये हो चुकी हैं। ये देखिए, अब ये देखिए यहाँ पे हम बीच में नेट बनाएंगे अपनी। तो यहाँ पे ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, बाईस फंदा मैंने डाला है और यहाँ पे दस फंदे इस साइड छोड़ेंगे और दो फंदों पे मैं अपनी यहाँ पे नेट बनाऊंगी। तो देखिए किस तरह से, ये देखिए धागा अपनी तरफ है, बिल्कुल ही सिंपल तरीका है नेट बनाने का। फिर से हम धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पे फिर से नेट बनाएंगे इस तरह से। धागा अपनी तरफ करते हुए दस फंदों को उल्टा उल्टा इस तरह से बुन लेंगे। ये देखिए लास्ट का फंदा सीधा बना लेंगे। अब ये देखिए उल्टी सिलाई में हम पूरा इसको उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए मैं उल्टी सिलाई पे हूँ, एक नेट हम बना चुके हैं। तो यहाँ पे हमारी ग्रीन कलर की एक सिलाई हो चुकी है। अब ये देखिए हम एक एक सिलाई का यहाँ पे पैटर्न बनाएंगे। ये देखिए अब हमने वापस अपना इसमें हल, हल्का लाइट ही लगा दिया है इस तरह से। तो इसी तरह से हम इसमें आठ नेट बनाएंगे, यानी कि आठ जालियां हम बना लेंगे। बहुत ही सिंपल सा और इजी सा तरीका है बनाने का। और हमने जो भी फंदे बढ़ते हुए जाएंगे उनको हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए मैं आपको फिर से दूसरी नेट डाल के दिखा देती हूँ किस तरह से बनाना है और बहुत ही जल्दी बनके कंप्लीट होता है। देखिए फिर से सीधी सिलाई पे है। तो यहाँ पे ये देखिए पहले फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस फंदे बनाए थे पिछली सिलाई पे। अब हम यहाँ पे ग्यारह फंदे बना रहे हैं। ये देखिए ग्यारह, और ये वाला जो फंदा दिख रहा है हमारा, इसी पे हमने नेट बनानी है। तो देखिए इस तरह से बहुत ही सिंपल सा। और जो फंदे हमारे बढ़ते हुए जाएँगे, उनको हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। ग्यारह फंदे इधर के बुन लेते हैं। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, लास्ट वाला फंदा ग्यारह। तो हर बार हम इसी तरह से इसमें अपना नेट बनाते हुए जाएँगे। अब ये देखिए हम तीसरी नेट यहाँ पे बनाएँगे। उल्टी तरफ़ से फिर से हमने कलर को चेंज कर दिया है। तो इसी तरह से मैं आठ अपना जालियाँ बना लेती हूँ, यानी कि आप इसको नेट भी बोल सकते हैं, जालियाँ भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे हम बना लेते हैं आठ जालियाँ, इसके बाद आपको दिखाते हैं फिर से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इतना लंबा इसको बनाते हुए कर लिए हैं। और यहाँ पे आप ये देखिए, इन दोनों सिलाइयों को छोड़ के हम सिलाइयाँ गिन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी कि मैंने आठ जालियाँ यहाँ पे डाल ली हैं। अब इसके बाद हम उल्टी तरफ़ हैं तो यहाँ पे हम छोटा छोटा, बहुत ही छोटा छोटा तीन तीन फंदे का कंगूरा बनाएँगे। तो वो मुझे किस तरह से बनाना है ये देखिए, एक फंदा बुन ली और दूसरा फंदा भी हम बना लेते हैं और यहीं से हम अपना वापस हो जाते हैं। ये देखिए, तो दो फंदे हम बना लिए हैं। अब यहाँ पे हम तीसरा फंदा अपना बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से तीसरा फंदा बना लिए, यहीं से टर्न हो जाएँगे। तो यहाँ पे तीन फंदे हम बना चुके हैं। फिर हम चौथा फंदा अपना बनाएँगे। ये देखिए, चौथा फंदा मैं अपना बना लेती हूँ। ये देखिए, अब इसमें से हम चौथा फंदा बना लिए हैं। तो यहाँ पे हम तीन फंदे अपना घटाएँगे और चौथा फंदा हमारी सिलाई में रहेगा। तो देखिए बहुत ही छोटा सा हमारा ये कंगूरा बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से एक घटा दिए, वापस सिलाई में डाला, दो फंदे घटा दिए, वापस सिलाई में डाला और तीसरा फंदा घटा दिए। तो यहाँ पे तीन फंदे का ये हमारा छोटा सा कंगूरा बन के कंप्लीट है। अब यहाँ पे चौथा फंदा हमारी सिलाई में है। उसके बाद फिर से हम दूसरा कंगूरा बनाएँगे। एक फंदा लिया, यहीं से वापस हो जाएँगे।
अब यहाँ पे हमने तीसरा फंदा, ये देखिए तीसरा फंदा हम इससे लेंगे और यहीं से हम वापस हो जाएँगे। फिर हमने चौथा फंदा लेना है। अब ये देखिए हम चौथा फंदा ले लेते हैं। ये देखिए तो चार फंदे यहाँ पे हो चुके हैं, यहीं से हम टर्न हो जाएँगे। अब चार फंदों में से हम तीन फंदा अपना घटाएँगे और चौथे फंदे को सिलाई में रखेंगे। तो देखिए किस तरह से, ये देखिए एक घटाए, सिलाई में डाला, दूसरा फंदा घटाए, सिलाई में डाला, तीसरा फंदा घटा दिए। अब इसी तरह से हम पूरा यहाँ पे अपना छोटा छोटा कंगूरा बना के कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने छोटे छोटे अपने कंगूरे इस तरह से बना लिए हैं। ये देखिए काफ़ी सुंदर बन गया है और बहुत ही इजी तरीके से आपको बताया है। बहुत ही सिंपल सा तरीका है इसे बनाने का। तो इसी तरह का सेम दूसरा पार्ट भी यहाँ पे बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दूसरा पार्ट भी अपना बना के कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे दोनों पार्टों को एक साइड रखते हैं और सबसे पहले हम कैप बना लेते हैं। तो कैप हम खाली इसी कलर से बनाएँगे, ये देखिए। तो कैप के लिए हम फंदे डाल लेते हैं और 22 फंदे ही हम यहाँ पे कैप के लिए डालेंगे। जहाँ पे हमने यहाँ पे 22 फंदा डाला था, सेम तरीके से 22 फंदे ले लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने 22 फंदा ले लिया है और यहाँ पे हम इसमें अलग से आपको कैप बता रहे हैं। आप अगर इसी में बनाना चाहती हैं तो यहाँ पे आप इस तरह से फंदा उठा करके 22 फंदे उठा के इस तरह से भी आप बना सकती हैं। जैसा आपको ठीक लगे आप उस तरह से, जैसा ही इजी लगे आपको, आप ऐसे बना सकती हैं इसको। तो यहाँ पे हम आपको अलग से ही बता रहे हैं, ये भी बिल्कुल सिंपल तरीका है अलग से भी बनाने का। तो आइए मैं इसको इसी तरह से उल्टा उल्टा दोनों साइड से बनाते हुए कंप्लीट करती हूँ। थोड़ा लंबा कर लेते हैं इसको बनाते हुए, इसके बाद आपको दिखाते हैं फिर से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इतना लंबा इसको बना लिए हैं। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच और छठी सिलाई को हम बना रहे हैं। ये देखिए, छठी सिलाई को भी बना लेते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे ये फंदे अपने, चाहे तो आप एक साथ इन सभी फंदों को घटा दें, बाईस फंदों को जैसे हम घटाते हैं सेम तरीके से सभी को एक साथ घटा दें, चाहे आप आधे आधे फंदे करके और तीसरी सिलाई को लेते हुए यहाँ पे इनको बंद कर सकते हैं। अगर आप एक साथ ही सभी फंदों को घटा रहे हैं, अगर आप सभी फंदों को एक साथ घटा रहे हैं तो वो आप लास्ट में सुई से भी सिलाई कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे ये देखिए आधे आधे फंदे में कर लेती हूँ, ग्यारह फंदे एक तरफ और ग्यारह फंदे एक तरफ, तीन चार, तो यहाँ पे ग्यारह ग्यारह फंदे कर लिए। इस तरह से हम फोल्ड करेंगे दोनों सिलाई को। बहुत ही इजी सा तरीका है ये भी, बहुत ही सिंपल से ये फंदे बंद हो जाते हैं। तो यहाँ पे तीसरी सिलाई को हम ले लिए हैं और दोनों सिलाइयों में से एक एक फंदा हम ले लेंगे और हमने इस तरह से बनाए। फिर वापस हम दोनों में से एक एक फंदा ले लेंगे इस तरह से और लास्ट वाला फंदा हम इसके ऊपर से इस तरह से गिराएंगे। तो ये सभी फंदे इस तरह से भी आप बंद कर सकते हैं। और बहुत ही सिंपल सा तरीका वो है जो आप सभी फंदों को एक साथ घटा के सुई से भी सिलाई कर सकते हैं। अगर आपको ऐसे नहीं आ रहा है घटाना तो आप सभी फंदों को एक साथ घटाते हुए यहाँ पे सिलाई कर सकते हैं। तो आइए हम ये फंदे सभी को बंद कर लेते हैं। इसके बाद मैं आपको सभी फंदे बंद कर दिए हैं। इसके बाद धागे को कट करेंगे और इसी हॉल से इस धागे को इस तरह से निकालेंगे। तो यहाँ पे कैप बन के कंप्लीट है और यहाँ पे छः सिलाइयों की कैप बनाई है, यानी कि दोनों तरफ से बारह सिलाइयाँ हमारी हो चुकी हैं। ये देखिए, इस धागे को हम थोड़ा कट कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही सुंदर सी हमारी यहाँ पे कैप बन चुकी है, जिसे हम इसी में अपना लगाएंगे। तो सबसे पहले हम अब इसको भी एक साइड कर देते हैं, बाद में आपको सिलाई करके दिखाएंगे। सबसे पहले हम पेंट बना लेते हैं। तो पेंट भी हमने इसी कलर से बनानी है। तो मैं फंदे डाल लेती हूँ, जैसे मैंने कैप में डाले हैं सेम तरीके से फंदे ले लेती हूँ। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बत्तीस फंदे ले लिए हैं, यानी कि तीस और दो। अब ये देखिए, यहाँ पे हम ऊपर से पैंट को बना रहे हैं और आपको दूसरा तरीका इसको बता रहे हैं। तो यहाँ पे ऊपर से फंदे मैंने डाले हुए हैं और यहाँ पे बत्तीस फंदे ले लिए हैं।
तीसर दो, और इनको हम इस तरह से उल्टा उल्टा बना लेंगे। सभी फंदों को उल्टा उल्टा हम बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं पेंट भी आपको एक ही कलर से बना के बता रही हूँ। आप दोनों कलर भी मिक्स इसमें कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम तीन सलाइयाँ बना लेते हैं। पेंट को भी हम बना के कंप्लीट कर लेते हैं। तो पहले, सबसे पहले मैं यहाँ पे तीन सिलाइयाँ इसकी दोनों साइड से उल्टा उल्टा हम बना के कंप्लीट करते हैं। इसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ फिर। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे तीन सिलाइयाँ बना ली हैं, यानी कि दोनों तरफ़ की छः सिलाइयाँ। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना फंदे को अलग अलग करेंगे। ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। सोलह फंदे एक साइड है और सोलह फंदे एक साइड कर लिए हैं। इसके बाद हम सबसे पहले अपना यहाँ पे ये यहीं से टर्न कर दिए हैं, सोलह फंदों को ही बुनेंगे इस तरह से। सबसे पहले हम सोलह फंदों को बनाएँगे और यहाँ पे मैं तीन सिलाइयाँ फिर से इसी तरह से बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके बाद आपको फिर से दिखाएँगे। तो सबसे पहले हम सोलह फंदों को बना लेते हैं और यहाँ पे हम तीन सिलाइयाँ अपनी बनाएँगे। ये देखिए, एक तरफ़ के। इन्हें हम लास्ट में बनाएँगे। सबसे पहले ये बना लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अलग अलग फंदे करने के बाद हमने यहाँ पे ये देखिए, एक, दो, तीन तीन सिलाइयाँ बना ली हैं और चौथी सिलाई और हम बना के कंप्लीट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, चार और पांचवी सिलाई पे हम सभी फंदों को अपना बंद कर देंगे और दूसरी साइड भी हम सेम तरीके से बना के कंप्लीट कर लेते हैं और उसके बाद आपको सिलाई करके हम दिखाएँगे किस तरह से हमारा बनता है। तो देखिए इस तरह से हमने फंदे बंद करने हैं और यही आपने अगर सिलाइयों से बंद करनी है कैप को तो सेम तरीका यही रहेगा। जैसे मैं आपको ये बता रही हूँ, ऐसे ही आप कैप में भी सभी फंदों को घटा करके और सिलाई कर लें। तो यहाँ पे हम सभी फंदों को बंद कर रहे हैं और दूसरी साइड के भी फंदे हम बना लेते हैं।
ये देखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इस तरह से बना लिए हैं और सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए धागा डाल लिए हैं सुई में और सबसे पहले हम इस इसी की पैंट की सिलाई कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे किस तरह से हमने सिलना है। ये हमारा उल्टी तरफ है और इधर हमारा सीधी तरफ है। तो हम इसको इस तरह से रखते हुए यहाँ पे देखिए दोनों साइड से सिलाई करेंगे ऐसे। तो चलिए सिल लेते हैं। थोड़ा सा मैंने पैंट को खुला बनाया है क्योंकि पहनाने में कई बार दिक्कत हो जाती है, तो थोड़ा सा खुला बनाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आती है। तो देखिए इसको हम इस तरह से लाते हुए और यहाँ पे इतना इसको सिलेंगे, बाकी हमने दोनों इसी तरह से यहाँ पे सिलाई कर लेनी है। तो चलिए सिल लेती हूँ इसको ऐसे। इधर हमारा सिला हुआ है, इतना हम इसको सिलेंगे यहाँ से ये ऐसे, और बाकी का हम इस तरह से दोनों साइड से सिल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पैंट सिल के कंप्लीट है और यहाँ पे ये डोरी भी हमने लगा दी है इसमें, ये देखिए। तो चलिए अब सबसे पहले हम अपना पोंचू सिल लेते हैं। तो दोनों पोंचू को इस तरह से रख लिया है, ये देखिए दोनों पार्टों को, सॉरी। अब इन पार्टों को हम इस तरह से सिलाई करेंगे, इधर से सिल लेंगे और इधर से सिल लेंगे। उसके बाद इसमें आपको कैप दिखाएंगे किस तरह से सिलना है। तो आइए मैं दोनों साइड से इसको सिल के कंप्लीट कर लेती हूँ, यहाँ से यहाँ तक और इस साइड से यहाँ से यहाँ तक। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने दोनों साइड से सिल लिया है इसको और यहाँ पे ये काफ़ी सुंदर लग रहा है और बन के कंप्लीट हो चुका है। अब ये देखिए हम यहाँ पे ये देखिए इस तरह से इसको अंदर की तरफ रखते हुए ये देखिए ऐसे हम यहाँ पे इसको सिलाई कर लेंगे ऐसे करके।
बिल्कुल इजी सा तरीका है ये सिलने का भी। ऐसे चारों तरफ से हम यहाँ पे इसमें सिलाई करेंगे। ये देखिए कैप हमने अंदर की तरफ ऐसे ले लिया है और ये देखिए जब हम सीधा कर लेंगे तो ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले ये ये पार्ट हमारा बीचम बीच आना चाहिए, तो इसको हम बीच से रखते हुए यहाँ से पकड़ते हुए ये देखिए सिलाई हम कर लेते हैं। बहुत ही अच्छे से सिलाई हो जाएगी आपकी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने कैप को सिल दिया है और पहनाने के बाद बिल्कुल ही अच्छे से इसका लुक आएगा इस तरह से। ये देखिए बहुत ही प्यारे लगेंगे लड्डू गोपाल जी। और इसको हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे आप कोई भी बटन लगा लें इस तरह से, और यहाँ पे हम कुछ मोतियों से इस तरह से डेकोरेट इसको करेंगे। सुई की मदद से, जो हमारी तुरपाई वाली सुई होती है उसी से हम धागे से इसको पूरे पे यहाँ पे बैक साइड नहीं करेंगे, सीधी सीधी साइड हम इसको डेकोरेट कर लेंगे और इसके बाद आपको फिर दिखाएंगे। तो देखिए बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा हमारा पोंचू बनके कंप्लीट है। इसे बनाने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा, और सिलाई भी अच्छे से हमारी कैप की हो चुकी है। ये देखिए, तो चलिए थोड़ा सा इसको डेकोरेट करते हैं, इसके बाद दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बनके कंप्लीट है हमारा पोंचू। हमने यहाँ पे स्टोन नहीं लगाया, यहाँ पे गले पे भी हमने इस तरह के ये मोती लगा दिए हैं। तो ये देखिए दोनों चीज़ हमारी बनके कंप्लीट है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर LIKE करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएं ये हुड वाला पोंचू आपको कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।